फ्रेंड्स यहां पे मैं यह बात करना चाहता हूं कि एक लीडर का सबसे बेसिक फंडामेंटल क्वालिटी कैसा होना चाहिए ऐसा अगर एक बेसिक क्वालिटी अगर आपको खुद में डेवलप करना है जिसके आधार पे यू कन लीड वो कौन सा है चलो कुछ एक्स्प्लोर करते हैं इन्हों आप जानते हैं रिस्पॉन्सिब्लिटी के बगार कुछ बात नहीं बनने वाली है अबही आपके सामने जो परिसिती है वो बाहर या आपके अंदर अभी आपके सामने जो परिसिती है उसको हैंडल करने की आपकी जो अबिलीटी है आपकी जो ख्षमता है That is responsibility यहाँ पे responsibility को मैं दो पार्ट में बताना चाहता हूं Part 1 खुद के प्रती जिम्मेदारी You are being responsible for your own self यह तो एक लिडर के लिए बहुत ही आवशक है अगर इस बात को आप समझो तो आप अपने जीवन के जिम्मेदारी लो या ना लो पर खुद के जीवन के लिए आप ही जिम्मेदार है You are responsible for your action You are responsible for your non-action You are responsible whether you are getting the result or not You are responsible for your feelings You are responsible for your happiness Or unhappiness So खुद के जीवन के जिम्मेदारी तो खुद की है तो पहला point अपने जीवन के जिम्मेदारी का पूर्ण स्विकार जीवन में development के लिए ये बहुत basic आवश्यक्ता है कि आपके जीवन के जम्मेदारी आप स्विकार करो पर वो enough नहीं है अगर आपको leadership quality को develop करना है तो जो दूसरा point है वो basic fundamental है और वो है किसी और के जम्मेदारी का स्विकार responsibility को मैं दो तरह से समझता हूँ एक खुद के जीवन के जम्मेदारी का स्विकार लेकिन that is not enough यहाँ पे एक ऐसे attitude को develop करना है एक ऐसे mindset को develop करना है I am responsible for others also I want to take responsibility for others that willingness to take responsibility for others वो फिर कुछ भी हो सकता है other means sky is the limit जब आप दूसरों के प्रति जम्मेदारी का एहसास करने लगते हैं तब आपका मन और ज्यादा creative हो जाता है आपके अंदर की चेतना आपके अंदर की शक्तियां फैलने लगती है आपका confidence फैलने लगता है और यह सब basic quality है leader के लिए यह आपका स्वभाव ही हो जाता है किसी को support करना it's like wherever you go you want to make difference outside किसी के जीवन में कुछ फरक करने की अंदर से एक तैयारी हो जाती है आप सिर्फ यह नहीं सोचते कि मैं मेरा कर लूँ आप यह सोचते है कि मेरा तो definitely होई जाएगा let me see outside how can I serve how can I contribute how can I give जब अपने अंदर यह second point develop होने लगता है that willingness to take responsibility for others you know you are already a leader automatic एक आप magnet बनने लगते हैं and people will prefer to follow you automatically this is actually the quality of a leader जब यह attitude develop होना शुरू हो जाता है कि मैं दूसरों के लिए क्या करो फिर वो आपका workplace हो या फिर आपका family हो या फिर friends हो कहीं पे भी because it is your attitude so by default आप से कुछ positive action ही होंगे because attitude is to support others friends मैं यह मानता हूँ कि हम बाकी बहुत skills को हमारे अंदर develop कर ले पर मैं यह समझता हूँ कि एक leader बनने के लिए this is a fundamental basic characteristic we all need to develop two things responsibility for yourself and responsibility for others friends I am sure यह video कहीं न कहीं आपको support करेगा life में अगर आपके कोई ऐसे question है जो आपकी professional या personal life से जुड़े है तो आप definitely share कीजिए because I really want to support कोई भी प्रशन ऐसा है जो मैं अपने आप में explore करता हूँ और कोई तो solution मिल जाता है ऐसा जो कहीं किसी को काम लगे सो फिर से आपको मैं याद कराना चाहता हूँ कि ये channel आपके बहुत सारे दोस्त इसको join करें ये बहुत आवशक है हमारा family grow होता जाए तो इसी तरह से हम लोगों को support कर सकते हैं internally strong होने के लिए तो like करो share करो और lot of comments लिखो क्योंकि वो मुझे inspire करता है और अच्छे topic को ढूणने में so मिलते हैं friends next video में see you bye bye